9 दिसंबर 2015 विलियम टॉपकिन्स एक एपिक बुक रिलीस करते हैं जो एक्स्टा टर्रेस्ट्रियल्स के बारे में है विलियम टॉपकिन्स की कहानी काफी अद्बूद है आज उनकी उम्र त्राणमे साल से भी जादा की है अपने कैरियर के शिरुवाती दिनों में वह नेवी को जोईन करते हैं जहां पर उन्हें यूएस गोर्मेंट के लिए हाइली क्लासिफाइड प्रोग्राम हाइस्ट लेवल पर काम करने का मौका मिलता है वहाँ पर उन्हें परसनली रिस्पोंसिबिलिटी दी गई इन्फॉर्मेशन लेने की 23 डिफरेंट अमेरिकी जासुसों से जो जर्मन सीक्रेट स्पेस प्रोग्राम से जुड़े हुए थे जिसमें से एक सीक्रेट बेस अंटार्टिका में था जर्मनी गया यह लगभग 1939 उसी यह देखकर विश्वास ही नहीं हुआ कि वहाँ पर एक बहुत अजीब ओर्गनाइजेशन और डिफरेंट रिसर्च गुरूप काम कर रहे हैं ना केवल जर्मनी से बलकि गुलाम देशों से भी और जर्मनी ने काफी अजीब से दिखने वाले शांदार विमानों को प्रोडेक्शन में डाल रखा था उन विमानों के ना कोई पंक थे ना ही कोई पूँच उनके पास सिर्फ लेंडिंग गियर थे इस में से कुछ ट्राइंगुलर शेप, कुछ रेक्टेंगुलर शेप, कुछ राउंड शेप, तस्तिरी जैसे थे और इसलिए उसे ने नोसेना के एक जासूस होने के नाते इन सभी शांदार प्रस्तितियों का पता लगाया जो जर्मनी के अंदर चल रही थी और यह एक मैत्रपून बिंदू है कि वह अपने बोस के पास जाने के बजाए सैयुक तराज में वापस जाने के बाद वह सीधे नोसेना सच्ची फॉरेस्टल के पास गया फॉरेस्टल कंदे पे आत रखते हैं और वह बताते हैं इस ओपरेटिव का परमुक किसी नोसेना के अधिकारी को मत बनाओ क्या मतलब उन्होंने किसी ऐसी व्यक्ती को चैन करने की बाद कही जो कभी भी एनवपॉलिस सिटी में नहीं था अब लगबग हर नोसेना अधिकारी चाहिए वह एक स्टार या लेफ्टिनेट कमांडर हो वे सभी एनवपॉलिस सिटी के माध्यम से ही सीखते हैं कि नोसेना के अधिकारी कैसे बने यह पता चला है फॉरेस्टल ने बताया कि जो की 6,000 साल पहले ड्रैको रैप्टिलियन्स के दौरा शुरू किया गया था रैप्टिलियन्स वास्तब में आई और कंट्रोल करने लगे और लगबग 5-6,000 साल पहले इस ग्रैप पर जो कुछ भी चल रहा था उसमें हेर फेर करने में शक्षम होने लगे यह सच है कि उनके पास डिफरेंट मास्किंग टेकनोलोजी है जिससे वे अलग-अलग इनसानों जैसे दिखने में शक्षम है लेकिन आम तोर पर उनकी पास इस दर्थी पर अलग-अलग अंडरग्राउंड बेसिस हैं साथ ही साथ विशाल चेतर अंटार्टिका में साथिन रीजन के चेतर में भूमिगत गुफाओं की एक बड़ी संख्या है बहुत ही गरम ताप पांजियो थर्मल हीट के दोरा यह इनसानों के लिए तो बहुत गरम होते हैं पर यह एक परफेक्ट प्लेस है रेप्टिलियन्स की कोलोनीस के लिए दे आर बेसिकली सिटीज उनमें ये लाखो की दादावद में रहते हैं तो नोसेना के सचिवरी को बाटा का चेहन करते हैं वह तो एक अमेरिकी भी नहीं है वह अपने परिवार के साथ यहां आया फिर वो स्कूल गया और फिर सेकंड येर हाई स्कूल में स्कूल छोड़ने के बाद उसने नेवी जोइन करी वह थर्ड क्लास सी मैन के रूपे नोसेना में अपना काम करता है अब वेस्ट कमांडर है उस कमांडर को नोसेना के सेकेटरी द्वारा इन सभी ओपरेटिफ्स के परमुक का चैन करने के लिए और जर्मनी में वापस जाने और यह पता लगाने के लिए चुना जाता है कि आखिर चल क्या रहा है क्यूंकि उस व्यक्ति को कभी भी इस ग्रह पर तकनिकी की छेत्र में गलत जानकारी नहीं दी गई थी हर चीज जिसे हम इस्टैबलिस्मेट द्वारा कंट्रोल की गई एजुकेशन सिस्टम में सीखते हैं उसे विशेश रूप से दिमाग को सच्चाई से दूर रखने के लिए डिजाइन किया गया है और यह उदेश कुण तरीके से किया जाता है इसलिए हम समझ नहीं पाते की हमारे शरी को कैसे इस्थानांतरित किया जाए हमारे शरी को क्या खिलाया जाए हतीद में वास्ता में हमारे साथ क्या हुआ था टेकनलोजी वास्तम में इन दिनों क्या क्या कर सकती है इन सबी चीजों के बारे में अगर हमने सीखा तो हम खुद कोशेशक्त बनाने में मदद करेंगे तो वास्तम में यह समझने में हमारी मदद करेंगे कि वास्तम में हमारी वास्तिविक्ता क्या है यदि आप सेंट्रियागो में नोर्थ आइसलेंड देखने जा रहे हैं तो आप इस तरह की उची इमारत देखने वाले है उस इमारत के शीर्च पर एक छोटा सा कारिया ले है जो की एड्मिरल के लिए एक खुप्त कारिया ले है यह वह जगह हैं जहां आपरेटिव आते हैं तो एड्मिरल की सायता के लिए लेकक को बैरिक्स में आते हैं और कंदे प्यात रखकर सिर्फ एक शब्द कहते हैं वे उस इमारत के उपरी कक्ष में सम्मलित होने के लिए जाते हैं एक छोटा सा कमरा एड्मिरल रिको बाटा यहां बैठते हैं लेकक दूसरी तरह और तीन अन्य पोसिस में से एक जिसके पास सभी कैप्टेंस हैं अब एक टू स्टार एड्मिरल सभी विमान कंपनी स्क्रिप्स इंस्टिट्यूट से वापिस आया था अब वह इन ओपरेटिव टेबल के दूसरी तरफ बैठ गया और वह अपनी बात रखते हुए बोला इन शांदार चीजों से विमुक करता है जो जर्मनी कर रहा है इसका कोई अर्थ नहीं निकलता अब लेका के एक समू में आठ लड़कियां और तीन पिएचिडीज हैं वह साथ में एक पैकेज रखते हैं जो ओपरेटिव लाता है इसमें से कुछ फोटोग्राप्स थे शायद कोई मैनुवर मैनुवर के एक चोड़े अंग्रेजी जर्मनी या किसी अन्य भाषा में नहीं थे वे अलोकिक चित्रलीपियां थी उन्होंने अपनी बात रखते हुए कहा आप यह देख रहे हैं यहाँ आप यह समझते हैं कि जर्मनी क्या कर रहे हैं उन्हें सिर्फ अलोकिक दसतावेज नहीं मिले उन्हें नए अंतरिक्षवाहानों के दसतावेज मिले यहाँ एक यहाँ दूसरा, यहाँ another one वे इन्हें अंदर ले जाते हैं और दिखाते हैं कि इसे कैसी चलाना है इसलिए उन्होंने उन्हें एक गुप्त परियोक्षाला में रखा जिन विमानों को डिजाइन किया जा रहा था उनके सिर्फ धड़ था नहीं पंक नहीं पूच, हाफ एरोपलेन, हाफ स्पेस्शिप्स पहली स्पेस्शिप युएस नेवी की अटैक क्लास संबरीन्स थी उन्होंने उन कारिक्रमों को एक साथ रखा जो अकाश गंगा में ही नहीं बलकि अकाश गंगा से बाहर निकल गए दा मिलिटरी इंडेस्टियल कॉम्पलेक्स जब वे बल्डवाट टू के बाद नाजियों से प्राप्त की गई बहुत सी तकनीकों का परिक्षन कर रहे थे साथ ही साथ अलोकिक भी जब वे परिक्षन कर रहे थे तो उन्होंने इस तकनीक को अपनाया एक रेगुलर सम्मरीन और फिर इसे उन्होंने हमारे वायू मंडल से बाहर निकाल दिया यह पहली बार था कि वास्तव में एक एलेक्ट्रो ग्रेविटिक तकनीक का उप्योग करके हमारे वायू मंडल में एक वैसल को उड़ाने में शक्षम थे कारण यह है कि उन्होंने एक पंडूपी का उप्योग किया क्योंकि वे स्वेम सेल्फ एंड कुलोस थी उस पर कारे करने वाले करमचारी ज़्य महिने या उससे ज़्यादा की आत्रा अपने सभी आपूर्थियों के साथ जाते थे और उनके पास देर तक उन तंग धिमाईयों को समालने में शक्षम होने की साइक्लोजी थी प्रोधोगी की एक बिंदू पर विक्सित हुई जाववे उन्होंने इस विद्धे योजनाओं को विक्सित किया इन बेडों का निर्मान शुरू करने के लिए शिगार शेप क्राफ्ट जिसमें से कुछ का आकार किलोमेटर लोग या उससे भी बड़ा इनको सेक्षन में डाल कर उससे भी बड़ा बना सकते थे और ये सेक्षन आधुनिक संबरीन की तरह मोडियूल थे इसमें से एक मोडियूल को अलग-अलग विग्यानिक कारिकरमों के एक समूब के लिए ब्रोक्षाला के रूप में ती-चार महीने के लिए ब्रियोग किया जाता था और पावर सिस्टम के रूप में न्यूकलियर से थोरियम टाइप इलेक्टिक जनरेटर इसके बाद ये जीरो पॉइंट इलेक्टिक जनरेटर पे चले गए जिसे ये आज भी इस्तुमाल करते हैं यह पूरी तरह से असत लगता है कि इस ग्रह पर 1942 में ऐसा कुछ हुआ था ड्रैको रैप्टिलियन जर्मनी को दो तरह के मिशन के लिए चुनते हैं एक उन सभी लोगों को अटाना जिसे हिटिलर अपनी कंट्री में नहीं चाते थे दूसरा इस ग्रह के सभी आदमी ओरत और बच्चों को इसले फैक्टिरीज में डालना ताकि रैप्टिलियन के लिए अलग अलग परकार के नेवी स्पेश बैटल गुरूप शिप्स बनवाई जा सकें ये पागलपन जैसा लगता है लेकिन ये हुआ था उन्होंने निशकर्ष निकाला कि ये अंदरूनी सूत्र उन्हें क्या बता रहे थे कि जर्मनी वास्तम में अध्याधूनिक अक्रमक अध्याधूनिक नकारात्मक रैटिलियंस हूमन रेस के साथ ट्रीटीज की थी जिने सोरियस और ड्रैको का जाता है इस ट्रीटीज में नाजियों को वास्तम में वर्केबल टेकनोलोजी इस दी जा रहाए थी जो हमारी पारंपरिक प्रणालियों के लिए निर्मित है जिसमें उन्होंने एक परकार का मरकरी टर्मबाइन का इस्तमाल किया था एक परकार का मरकरी जिसे रैड मरकरी का जाता है और फिर वे दर्दी को छोड़ने में शक्षम थे उनके पास चंद्रमा पर एक बस्ती थी उनके पास मंगल पर एक बस्ती थी और ये सब 1949 में हो रहा था यानि कि World War II शुरू होने से भी पहले क्या आप ये सोच सकते हैं? और कोई ये सोच रहा था कि ये लेखक पागल है लेकिन अंदर से जो रिपोर्टिंग आ रही थी वे दर्शाती है कि 12 से 14 फिट लंबे रेप्टिलियन्स इटीज आए वे बैड स्मेल असल में वे जर्मन्स को एडवाइस कर रहे थी कि इन चीजों को कैसे बनाया जाए अलग-अलग वेरियस बेसिस में इंक्लोडिंग डैट इन अंटार्टिका मैं एक रिसर्च प्रोजेक्ट में काम कर चुका हूँ C.S.I.R और वो रिसर्च प्रोजेक्ट था फंडामेंटल फिफ्ट फोर्स का आप जानते हैं यूनिवर्स में four fundamental forces है हमारी एक कलपना ऐसी है कि वो फिफ्ट फोर्स भी है बारे में ख़बर लग गई जर्मनी के कुछ वेग्यानिकों को वहाँ पर एक में किस काम में लगे हुए थे तो वो कहते हैं इनको प्रेशराइज करो पैसे की मदद से किसी भी मदद से यह हमको या तो surrender करने ही पूरी research या यह तहर करना है कि patent हम नहीं लेंगे वो लेंगे जर्मनी वाले हैं नएक्स प्लंग रसर्च यह तो